Welcome students, introduction lecture से हमें पता चला कि Probability एक Chance की तरह है, chance that something will happen, मतलब कि कोई चीज होगी या नहीं होगी, किसी भी चीज के अकर होने की लाइकलीनेस क्या है, ये हमें Probability के कॉन्सेप्ट से ही पता चलता है। दोस्तों ये जो Probability है ये नॉर्मल Mathematics से थोड़ा डिफरेंट टॉपिक है। देखिए अगर आपसे कोई पूछे कि वन प्लस वन क्या होता है, आप डायरेक्टली बिना किसी डाउट के आंसर दे सकते हो कि टू होता है। टू मल्टीप्लाइड बाय थ्री सिक्स होता है। ट्रायंगल की कितनी साइड्स है? थ्री साइड्स हैं। सर्कल का एरिया क्या है? पाई आर स्क्वायर। इन सारी चीजों में हमें कोई डाउट नहीं है, आप ये बिल्कुल सही आंसर प्रिडिक्ट कर सकते हो। परंतु दोस्तों मुझे एक बात बताओ, अगर लेट्स से कि मेरे पास ये एक कॉइन है, अब इस कॉइन को अगर मैंने टॉस किया, यानी कि अगर मैंने इसको हवा में उछाला, तो इसका फ्रंट साइड आएगा या फिर इसकी बैक साइड आएगी। ये चीज क्या आप बता सकते हो कि इसकी फ्रंट साइड यानी कि हेड्स आएगा या फिर बैक साइड मतलब कि टेल्स आएगी? नहीं दोस्तों, हम ये चीज नहीं बता सकते। क्या आप ये कह सकते हो कि हेड्स नहीं आएगा? नहीं आ सकता है। क्या आप ये कह सकते हो कि हेड्स ही आएगा? नहीं, क्या पता ना आए। तो मतलब कि हम ऐसे केसेस में अपने डायरेक्ट बिल्कुल सही आंसर को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं। और इसी चीज में Chance को कैलकुलेट करने के लिए Probability हमारी हेल्प करती है। देखिए दोस्तों, इसी चीज को मैं एक Probability लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकता हूं। ये एक Probability लाइन है जिसके एंड्स पे जीरो और वन है। जीरो का मतलब है इम्पॉसिबल, मतलब कि जैसे कि अगर मैं कहूं कि ये जो कॉइन है अगर मैं इसको टॉस करूंगा, ये वापस जब लैंड करेगा तब ये कॉइन डबल हो जाएंगे या फिर इस कॉइन का कलर चेंज हो जाएगा। क्या ये चीज पॉसिबल है? मैजिक शो नहीं है, नॉर्मल सिचुएशन में ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो मतलब कि ये एक इम्पॉसिबल सिचुएशन है, इसके कलर चेंज होने की Probability इस टाइम जीरो है, जीरो परसेंट। तो दोस्तों ये है हमारा इम्पॉसिबल बिल्कुल जीरो पॉइंट। अगर मैं कहूं कि ये जो कॉइन है इसको ऊपर उछालने के बाद ये वापस नीचे आएगा, इसके वापस नीचे आने की Probability क्या है? दोस्तों एक नॉर्मल सिचुएशन में आप किसी भी कॉइन को जब ऊपर उछालोगे वो नीचे तो आएगा ही, एक बिल्कुल सर्टेन इवेंट है, ऐसा होगा ही। तो मतलब कि ये एक सर्टेन इवेंट है, उसके नीचे आने की Probability वन है। अब स्टूडेंट्स अगर आपसे पूछा जाए कि हेड्स आएगा या टेल्स, ये चीज हम नहीं बता सकते। हम ये भी नहीं कह सकते कि हेड्स नहीं आ सकता, हम ये भी नहीं कह सकते कि हेड्स ही आएगा। तो मतलब कि हम अभी कह रहे हैं कि हेड्स आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता। मतलब कि हम जीरो और वन के कहीं बीच में यहां पर खड़े हैं। कहां पर खड़े हैं ये हमें नहीं पता। मतलब कि हमें ये तो पता है कि हेड्स आना एक इम्पॉसिबल इवेंट भी नहीं है, सर्टेन इवेंट भी नहीं है, जीरो और वन के बीच में लाई करता है। इसी तरीके से दोस्तों किसी भी एक इवेंट के होने या ना होने की जो Probability होती है वो जीरो और वन के बीच में ही लाई करती है। हमने आज के लेक्चर से ये सीख लिया है। परंतु स्टूडेंट्स अभी ये जानना बाकी है कि एक कॉइन को टॉस करने के बाद हेड्स आएगा या टेल्स, इसकी Probability जीरो और वन के बीच में लाई करती है, परंतु जीरो और वन के बीच में एग्जैक्टली कहां पर लाई करती है, स्टार्टिंग में, एंडिंग में, बिल्कुल बीच में, कहां पर, ये चीज हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर में हम एक ऐसे फॉर्मूला की बात करने वाले हैं। हम Probability के कॉन्सेप्ट को थोड़ा डीप में समझेंगे, जिसकी मदद से आप किसी भी इवेंट की एग्जैक्ट जो Probability है, उसके जो चांसेस हैं, उसको कैलकुलेट कर पाओगे, एक मैथमेटिकल आंसर डिराइव कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले लेक्चर में।
I am sure students आपको ये लेक्चर काफी पसंद आया होगा और ऐसे ही मजेदार तरीके से अपने हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिए PuStack app को, जहां पर आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, जैसे कि back exercise solutions, tip videos, sample papers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.